आज हम उत्तर प्रदेश के जिला meerut में हैं, जो यहाँ पे Indian union muslim league party के प्रत्याशी मेयर हमारे बीच बैठे हुए हैं। हम इनसे बात करते हैं। सबसे पहले आपका स्वागत, आपने हमारे चैनल को टाइम निकाला।
आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
अच्छा, आपका नाम क्या?
मेरा नाम मोहम्मद कैसर अब्बास है।
अच्छा।
और मैं इंडियन यूनियन muslimleague का meerut नगर निगम से मेयर पद का प्रत्याशी हूँ।
अच्छा, जैसे आप यहाँ चुनाव मैदान में हैं, यहाँ पे बीजेपी के प्रत्याशी हैं और मुस्लिम भी प्रत्याशी काफ़ी हैं, आप किस किस मुद्दों पे यहाँ चुनाव में जीत पाओगे?
देखिए, बीजेपी के पास तो कोई नया लीडर है नहीं, पुराने लीडर को उठा करके लाए हैं, फॉर्मेलिटी के लिए उन्होंने पर्चा भरवाया है। ये meerut के मेयर के वो प्रत्याशी हैं अहलूवालिया साहब, जो पहले भी मेयर रहे हैं। हमारी तो ये समझ में नहीं आ रहा है कि पिछले कार्यकाल में कौन सा काम अधूरा छोड़ कर गए थे जिसके लिए इन्हें दोबारा चांस दिया जा रहा है। और हम पुराने सभी शहर के मुद्दों को उठा करके, मुद्दों को लेकर के नगर निगम के चुनाव में आए हैं। सड़कें ख़राब पड़ी हैं, नालियाँ बंद पड़ी हैं, बदबू उठ रही हैं। शहर में कहीं भी व्यवस्था सब जगह आप देखेंगे तो चौपट मिलेगी। नगर निगम की सरकारी ज़मीनों पर आपको अवैध कब्जे मिलेंगे, कूड़े घर मिलेंगे। जिन ज़मीनों पर आप अस्पताल बना सकते हैं, स्कूल बना सकते हैं, कॉलेज बना सकते हैं, डाकखाने बना सकते हैं, बैंक बना सकते हैं, उन नगर निगम की जगहों पर अवैध कब्जे भूमाफियाओं ने किए हुए हैं और उनका उन जगहों को कूड़े का ढेर बना करके तब्दील कर दिया गया है।
अच्छा, जैसे यहाँ से बी बीएसपी से और कांग्रेस से भी यहाँ प्रत्याशी है, मुस्लिम प्रत्याशी है और वो दावा ठोक रहे हैं यहाँ पे हम चुनाव जीत रहे हैं, और आप भी बतला रहे हो, बीजेपी वाले बतला रहे हैं, क्या मुस्लिम वो बैंक वोट आप कैसे काट पाओगे?
देखिए, हम मुस्लिम बैंक पर काम नहीं कर रहे हैं, हम भारत के संविधान के एतबार से हम जनता पर काम कर रहे हैं। हम जनता के मुद्दे उठा रहे हैं, उसमें हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, ईसाई हो। जब आप विकास की बात करेंगे तो विकास, जब सड़क बनेगी तो उस पर सब चलेंगे, नाली जब साफ़ होगी तो उसमें सबका पानी बहेगा, नाले जब ऊपर जब कवर्ड हो जाएंगे, सड़क बनेगी, उसके ऊपर से सब गुजरेंगे। जब आप अस्पताल बनाएंगे तो उसमें सब इलाज कराने जाएंगे। हम इंडियन यूनियन muslimleague के लोग भारत के संविधान का सम्मान करते हैं और सारी जनता के लिए सेवा का काम करते हैं। हमें बीजेपी से, दूसरी पार्टी से कोई मतलब नहीं है। जो बीजेपी का प्रत्याशी है वो इसलिए चुनाव लड़ रहे हैं कि बीजेपी ने उन्हें टिकट दिया है। जो बसपा के प्रत्याशी हैं वो इसलिए चुनाव लड़ रहे हैं कि उन्हें बसपा ने टिकट दे दिया है। जो कांग्रेस के प्रत्याशी हैं वो इसलिए चुनाव लड़ रहे हैं कि उन्हें कांग्रेस ने टिकट दे दिया है। जो समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी हैं वो इसलिए चुनाव लड़ रहे हैं कि उन्हें सपा ने टिकट दे दिया है। कोई भी meerut की जनता के, meerut के मुद्दों को लेकर के चुनाव मैदान में नहीं है। हम meerut की जनता के मुद्दों को लेकर के चुनाव में हैं। हम इस बात को लेकर के जनता के बीच में जा रहे हैं।
अच्छा, जैसे यहाँ पे दो इंजन की बात दी, दो इंजन की बात चल रही है, यानी कि मुख्यमंत्री कह रहे हैं हमारी दो इंजन सरकार है और तीसरा इंजन भी जुड़ने वाला है, तो ऐसे पहली दावा ठोक रही है बीजेपी, क्या है इस पे?
देखिए, जुमलेबाजी थी, जो सेवा बन का काम करेंगे, हम बड़े नहीं बनेंगे और जो हमारी जिम्मेदारियां हैं हम उन्हें पाँच साल तक निभाते रहेंगे। ठीक उसी तरह जिस तरह से हम छात्र संघ कार्यालय में बैठ करके अपने पूरे कार्यकाल तक छात्रों के काम करते रहे, ऐसे ही नगर निगम कार्यालय में बैठ करके पूरे पाँच साल इंशाअल्लाह।
हम शहर की जनता के काम करते रहेंगे।
अच्छा, जैसे नब्बे वार्ड है, नब्बे वार्ड में क्या आपके प्रत्याशी उतर चुके हैं?
जी, हमारे नब्बे वार्डों में सात प्रत्याशी हमारे प्रत्याशी सिंबल पर उतरे हैं और बाकी दूसरे वार्डों में हमारे जो निर्दलीय प्रत्याशी हैं और जो दूसरे पार्टी के प्रत्याशी हैं, जो दूसरी पार्टियों के विरोधी सब खड़े हुए हैं, वो सब मेयर से खफा हैं। जो लोग, चाहे सपा के लोग हों, चाहे बसपा के लोग हों, चाहे भाजपा के लोग हों, चाहे कांग्रेस के लोग हों, जो अपने टिकट के बंटवारे से खफा हैं, वो तमाम पार्टियों के लोग हमारे फेवर में आ चुके हैं। उन्होंने हमें आश्वासन दे दिया है और वो सब लोग मिलकर के हमें वोट देंगे इंशाअल्लाह।